CSC डाक मित्रा की रजिस्ट्रेशन पोर्टल लाइव हो चुकी है दोस्तों। तो चलिए इसे हम आगे जानेंगे कि किस प्रकार से हमें CSC डाक मित्रा के लिए अपना रजिस्ट्रेशन करना है। CSC डाक मित्रा की रजिस्ट्रेशन दोस्तों आप अपने डिजिटल सेवा की पोर्टल की मदद से भी कर सकते हैं। ये लिंक आपको यहाँ पे मिल जाएगी न्यूली अराइवेड में। अगर दोस्तों न्यूली अराइवेड में CSC डाक मित्रा की रजिस्ट्रेशन पोर्टल नहीं मिलती है तो आपको आगे करना क्या है, ये जो dakmitra की पोर्टल की लिंक है दोस्तों वो हमारे वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जहां से आप इसे आसानी से क्लिक करके लॉगिन कर सकते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी दोस्तों से आग्रह करना चाहूँगा, जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल new update online को SUBSCRIBE नहीं किया है तो फ्रेंड आप इस चैनल को SUBSCRIBE कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों इसी प्रकार के इंपॉर्टेंट वीडियो हमारे चैनल पर टाइम टू टाइम आते रहते हैं। इसके साथ ही दोस्तों आप हमारे Telegram चैनल के साथ भी जुड़ सकते हैं, जहाँ से आप सारी इंपॉर्टेंट वेब लिंक को प्राप्त कर सकते हैं। जब भी दोस्तों हमें CSC डाक मित्रा के लिए रजिस्ट्रेशन करना हो तो इसकी वेब लिंक क्या है, तो चलिए इसे हम पहले टाइप करेंगे और स्टेप बाय स्टेप हम अपनी CSC डाक मित्रा के लिए रजिस्ट्रेशन करेंगे। फ्रेंड dakmitra dot C S C cloud dot in, जैसे ही इसे आप किसी भी ब्राउजर में टाइप कर लेंगे, इसके बाद इसे इंटर कर देना है। पहली डैशबोर्ड दोस्तों कुछ इस प्रकार की होगी। आगे हमें करना क्या है फ्रेंड, यूजर टाइप में CSC VLE आप देख पा रहे होंगे। इसके बाद हमें कंटिन्यू विथ कनेक्ट में क्लिक कर देना है। जैसे ही हम कंटिन्यू विथ कनेक्ट पे क्लिक करेंगे तो इसे हमें रिडायरेक्ट कर देगी CSC ID के साथ, तो हमें यस करना होगा। जब हम यस करते हैं फ्रेंड तो हमारी जो भी हमारी CSC सेंटर की डाटा होगी वो ऑटो फिल हो जाएगी। कुछ चीज़ों को बस हमें यहाँ पे फिल करना होगा। फॉर एग्जांपल दोस्तों name, CSC ID, mobile number, email ID, address, state, district, pin code, ये सारी चीज़ें ऑटो फिल हो जाएंगी आपकी। इसके बाद हमें आगे करना क्या है फ्रेंड, फैसिलिटी डिस्क्रिप्शन में हमें सेलेक्ट करना होगा। इसके लिए हम अपने CSC सेंटर से जो भी नज़दीकी पोस्ट ऑफिस होगी उसे हम सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे ही हम फैसिलिटी डिस्क्रिप्शन सेलेक्ट कर लेते हैं, इसके बाद फैसिलिटी कोड ऑटोमेटिक यहाँ पे सिलेक्ट हो जाएगी। इसके बाद दोस्तों हमें सिंपली प्रोसीड कर देना है। जैसे ही हम प्रोसीड करेंगे आप देख पा रहे होंगे DOP code successfully linked with CSC ID इस प्रकार से शो करेगी। उसके बाद ऑटोमेटिकली रिडायरेक्ट कर देगी इस पोर्टल में। तो इसकी डैशबोर्ड कुछ इस प्रकार से आपको नज़र आ रही होगी। यहाँ पे दोस्तों आप अपनी वीएलई नेम को देख पा रहे होंगे। अगर आपको स्पीड पोस्ट या फिर Register Parcel रजिस्टर करना है किसी भी सिटीजन का, तो वो किस प्रकार से कर पाएंगे, तो चलिए उस प्रोसेस को थोड़ी बहुत हम जानने की कोशिश करेंगे फ्रेंड। हमारी कर्सर जहां ब्लिंक कर रही है इस साइड में आप काफ़ी ऑप्शन देख पा रहे होंगे, जैसे कि होम की ऑप्शन आप देख पा रहे होंगे, इसके नीचे आप बुकिंग के ऑप्शन देख पा रहे होंगे, इसके नीचे और चले आते हैं तो ट्रैकिंग का ऑप्शन आप देख पा रहे होंगे। साथ ही दोस्तों आप रिपोर्ट का भी ऑप्शन देख पा रहे होंगे। अगर हमें स्पीड पोस्ट या फिर Register Parcel बुकिंग करना है तो हम बुकिंग की ऑप्शन पे क्लिक करेंगे फ्रेंड।
जैसे ही दोस्तों हम बुकिंग के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो कुछ इस प्रकार का डैशबोर्ड आप देख पाएंगे। यहाँ पे सारी डिटेल आपको फिल करना होगा, चाहे आप स्पीड पोस्ट कर रहे हो या फिर Register Parcel के लिए बुकिंग कर रहे हो, सारी ऑप्शन को आपको यहाँ पे फिल करना होगा, जैसे कि सेंडर का नाम, कौन कहाँ पे भेज रहे हैं, इसी प्रकार से रिसीवर का नाम, कहाँ पे ये स्पीड पोस्ट या फिर Register Parcel जाएगी, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे फिल करना होगा। एग्जाम्पल के तौर पे हम यहाँ पे कुछ भी फिल कर रहे हैं ताकि जानकारी हम प्राप्त कर सकें आगे हमें क्या-क्या फिल करना पड़ता है। सेंडर जहाँ से भेज रहे हैं स्पीड पोस्ट या पार्सल, अपनी पिन कोड को यहाँ पे फिल करना रहता है। इसी प्रकार से दोस्तों कहाँ पे ये सेंड हो रही है, रिसीवर कौन है, वहाँ की पिन कोड भी आपको फिल करना रहता है। जब आप पिन कोड को फिल कर लेंगे फिर सेंडर का मोबाइल नंबर यहाँ पे फिल करना होगा, क्योंकि वेरीफाई करना रहता है। मोबाइल नंबर फिल करने के बाद दोस्तों जनरेट पे क्लिक कर देना है। मोबाइल ओटीपी जाएगी, उस ओटीपी को यहाँ पे वैलिडेट करना होता है। मोबाइल नंबर वैलिडेट करने के बाद सेंडर का ईमेल आईडी यहाँ पे फिल करना है। ये दोस्तों ऑप्शनल है, अगर आप चाहें तो इसे फिल कर सकते हैं या फिर इसे नहीं भी फिल करते हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। इसके बाद फ्रेंड सेंडर और रिसीवर का फुल एड्रेस यहाँ पे फिल करना होगा विथ पिन कोड के साथ। तो पूरी एड्रेस को यहाँ पे आप फिल कर देंगे, जो भी आप फिल करना चाहें। पिन कोड के साथ आपको फिल करना होगा फ्रेंड। एड्रेस फिल करने के बाद आर्टिकल डिटेल में आपको सिलेक्ट करना है, स्पीड पोस्ट के लिए रजिस्टर करना चाहते हैं या फिर Register Parcel के लिए रजिस्टर करना चाहते हैं। तो ये दो चीज़ें आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे। दोनों की अलग-अलग थोड़ी सी अमाउंट होती है। जो भी सिटीजन रजिस्टर करवाना चाह रहे हो तो उसे आप यहाँ पे आर्टिकल में सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद दोस्तों फिर से हमें कर्सर को थोड़ी डाउन करनी होगी। इसके बाद कितनी वेट की वो स्पीड पोस्ट है या फिर Register Parcel है, तो यहाँ पे वेट, यहाँ पे वेट आपको फिल करना होगा। इसी प्रकार से उस स्पीड पोस्ट का या फिर Register Parcel का लेंथ, वेथ और हाइट आपको यहाँ पे फिल करना होगा। तो दोस्तों उसे आप देखकर यहाँ पे फिल कर सकते हैं। जब ये सारी चीज़ें फिल कर लेंगे इसके बाद आपको कैलकुलेट टेरिफ करना रहता है कि कितनी अमाउंट लग रही है। जैसा कि अभी हमने स्पीड पोस्ट का देखा था, 50 ग्राम तक का हम अगर भेजते हैं तो टोटल अमाउंट इकतालीस रुपये तीस पैसे की आती है। लेकिन दोस्तों अगर हम Register Parcel की करते हैं इसी सेम वेट के तहत कितनी अमाउंट देना होगा, ये सारी चीज़ें दोस्तों आप यहाँ से जान सकते हैं कैलकुलेट टेरिफ की मदद से। Register Parcel करते हैं तो हमें छत्तीस रुपये का आ रहा था। इसी प्रकार से जब हम स्पीड पोस्ट कर रहे थे तो उसकी अलग आ रही थी। जब दोस्तों ये सारे नॉर्मल से डिटेल आप फिल कर लेंगे, इसके बाद सारी नॉर्मल से डिटेल फिल करने के बाद हमें पे करना होता है, तो वो हमारे डिजिटल सेवा के पोर्टल से होती है। तो इसके लिए क्या करेंगे फ्रेंड, हम पे आर एस पे क्लिक करेंगे।
पे आर एस पे क्लिक करने के बाद दोस्तों डिजिटल सेवा की पोर्टल के वॉलेट में ये रिडायरेक्ट कर देगी। वहाँ से हमें CSC आईडी, पासवर्ड और वॉलेट पिन डालने के बाद वो पेमेंट कर देना है। उसके बाद हमारी जो सक्सेसफुल रिसिप्ट होगी वो हमें प्राप्त हो जाएगा। लेकिन दोस्तों अभी सर्वर एरर के कारण ये ऑप्शन आगे रिडायरेक्ट नहीं हो रही है। सक्सेसफुल रिसिप्ट कुछ इस प्रकार का होगा जो आप यहाँ पे स्क्रीन में देख पा रहे होंगे। यहाँ पे आप सेंडर और रिसीवर का डिटेल पूरी देख पा रहे होंगे, कहाँ से ये सेंड की गई है, कहाँ ये स्पीड पोस्ट रिसीव्ड होगी, सारी डिटेल आप इस प्रकार से देख पाएंगे फ्रेंड। आशा करता हूँ दोस्तों ये छोटी सी वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगी है दोस्तों तो लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। और वीडियो देखने के लिए आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.